Hello everyone, आज मैं आपसे शेयर करूंगी हरे धनिया और पुदीने की चटनी की रेसिपी। यहाँ पे मैं इक्वल क्वांटिटी में हरा धनिया और पुदीना लिया है। तो इनको सबसे पहले जो ये इसकी स्टेम होती है ना पुदीने की और धनिए की, ये हम निकाल देंगे। ये जो हार्ड वाली स्टेम रहती है ना ऊपर वाली, इससे क्या होता है कि स्पेशली जो पुदीने वाली स्टेम होती है इससे कड़वापन सा आ जाता है थोड़ा सा चटनी में, और रेशा भी बहुत ज़्यादा बनता है। बस इस तरह से हम इनको निकाल देंगे अच्छी तरह से, और इसके बाद हम इसको वॉश करेंगे। दो तीन बार अच्छी तरह से पानी से इसको हम वॉश कर लेंगे। यहाँ पे मैंने पानी से इसको अच्छी तरह से वॉश कर लिया। इसके बाद हम लेंगे एक मिक्सर जार, उसमें इसको ऐड कर देंगे। इस चटनी की ख़ास बात यह है कि ये पता क्या है, ऑयल फ्री होती है एकदम से। इसमें ऑयल की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। मोस्टली हम जब दूसरी चटनी बनाते हैं उसमें ज़रूर हम उसको फ्राई करके ही बनाते हैं। तो आजकल वैसे भी गर्मियों का टाइम है, फिर फटाफट से बना लीजिए। यहाँ पे मैं डाल दिया इसमें प्याज, इसको ऑलरेडी मैं चॉप करके रखा हुआ था। इसके साथ ही मैंने एक टमाटर इसमें ऐड कर दिया, ये भी ऑलरेडी मैं कट करके रखा हुआ था। एक चम्मच डालेंगे हम इसमें नमक। नमक ऐड करने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे हरी मिर्च। ये मैं चार मिर्च ली है, थोड़ा सा तीखे वाली है। अब हम इसमें ऐड करेंगे अदरक और लहसुन। चार पांच क्लोव्स में लहसुन के लिए और एक छोटा सा टुकड़ा अदरक का लिया है। इसके साथ ही हम डालेंगे इसमें आमचूर पाउडर, आधा चम्मच लिया है। और इसके बाद मैं ऐड कर रही हूँ थोड़ी सी काली मिर्च। काली मिर्च ऐड करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे भुने हुए जीरे का पाउडर, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और थोड़ी सी मैं शुगर डाल रही हूँ इसमें, आधे से भी छोटा चम्मच लिया है। अब इसमें जो मेन इंग्रेडिएंट है वो ऐड कर रही हूँ मैं, ये है मलाई सेव। इजीली मार्केट में मिल जाता है, अगर आपके पास नहीं है तो क्या कीजिए, आप जो दूसरी वाली भुजिया आती है ना वो भी ऐड कर सकते हो इसमें। थोड़ा सा मैं बर्फ़ के टुकड़े इसमें डाल दिया, हम इसको अब ब्लेंड कर देंगे। यहाँ पे थोड़ा सा ब्लेंड नहीं हो रहा था तो मैंने थोड़ी सी बर्फ़ और ऐड कर दी। मैं पानी इसमें बिल्कुल भी नहीं ऐड करने वाली हूँ क्योंकि मैं ये सैंडविच के लिए बना रही हूँ। अगर आप चाट के लिए बना रहे हो तो आप क्या कर सकते हो, थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो आप अच्छे से ये ब्लेंड हो गया है, हमारी चटनी बन के रेडी हो गई है। तो ये बहुत ईजी और सिंपल सी रेसिपी है। परफेक्ट थिकनेस आई है, जो हमने मलाई सेव इसमें डाला है ना, उससे क्या होता है कि थिकनेस परफेक्ट आती है। अगर आपको ये मलाई सेव नहीं ऐड करनी है तो आप क्या कीजिए, दाल तो हर घर में अवेलेबल होती है, जो पीले वाली दाल आती है ना, पीले चने वाली, वो एक चम्मच लीजिए और तवे पे उसको पहले रोस्ट कर लीजिए, फिर ऐड कीजिए मिक्सचर के साथ। उससे भी आपकी चटनी बहुत अच्छी बनेगी, उससे भी परफेक्ट थिकनेस आएगी। इसके बाद इस चटनी को किसी एयर टाइट कंटेनर में रख लीजिए और फ्रिज में स्टोर करने के लिए रख दीजिए। ये एक वीक तक बिल्कुल भी नहीं ख़राब होगी। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो ज़रूर ट्राई कीजिए।